हेलो गाइज टेक्निकल उमन बोस में आपका हर्दी स्वाकत से फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कुरुतियुदेव जो आप टाइप करते हैं तो आपने बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम देखे होंगी जो कि आपको फेस कंड़ी परती होंगी उसमें आप क्या करते होंगे जब भी कोई भी चीज आप टाइप करते हैं हिंदी में तो उसमें इस पेस दवाते ही कुछ और टाइप हो जाता मतलब आप तो सही सब्द टाइप कर रहे हैं उसमें अलग से कुछ और टाइप हो जा रहा है तो उसी को आप किस टाइप से सॉ तो आप टाइपिंग करते हैं ठीके फ्रेंट्स तो मैंने यहां पर MSWord यहां पर खोल लिया है उसके बाद यहां पर मैं अपना जो फॉंट है कुरूतिदेव वाला ग्यातन जब यहां पर jumping 010 यह वाला में select करने के बाद यहांपर मैं अपना साइज choose कर लेता हूं मैं यहांपर देख सकते हैं बड़ा चूस करता हूं ताकि आपको अची तरह के घर नहीं करता हैं दूसरा वर्ड भी यहाँ पर टाइप करता हूं यह नीचे की साइट देख कते हैं अंडरलाइन भी आरही है इसको वह कैसे रूमु करेंगा मैं आप को बताता है जैसे कि मैं यहा Сथा हूं के मेरा ठीक है फ्रेंट्स जैसे मैंने दाम लिखा तो च्छाम हो गया तो यह बहुत ज्यादा लोगों की यह प्रॉब्म रहती है वह मतलब टाइप करते समय उन्हें बहुत ज्यादा प्रॉब्म रहती है कि यह पता नहीं कहां से आ जाता यह कौन सी सैटिंग है जिसकी मदल से हम इसको सॉल्व कर पाया और पर देख पा रहे हूंगे यह रैड कलर की जो लाइनिंग आती है इससे भी बहुत ज्यादा लोग परिसान लेते हैं तो इन सभी प्रॉब्म को आप सॉल्व किस्टाइब से कर सकते हैं वह मैं आपको बताता हूं तो आपको इन प्रॉब्म को सॉल्यूशन एक छोटी सी से हैं पहले मैं इसको रिमूब कर लेता हूं रिमूब करने के बाद अब आपको यहां पर की साइड आपको एमस वर्ड में यहां पर देख सकते हैं वर्ड ऑप्शन का यह आता है ओफिस बटन ठीके फ्रेंट्स ऑफिस बटन पर आपको जाना है ओफिस बटन पर जाने के बा यहां पर उप्षन होता औटो करेक्शन औपसं यही 樂े जो आपके डेलन ही ऑप्षने गरोतो है आपको आपको उप्षन औपसंपे आंपको क्लिक कर देबना है जैसिए आप आपको को क्लिक करेंगे तो यहां पर जो यह उपर खोद हम आपकर यह इवंको सब कि मैंने यहां पर हटा दिए ठीक है फ्रेंट्स यहां पर वाले 6 जो पॉइंट है आपको इसको रिमूब कर देना है उसके बाद आपको यहां पर नीचे की साइड ओकी के बटन पर यहां पर क्लिक कर देना है ठीक है फ्रेंट्स यहां पर जैसे आप ओकी के बटन पर क्लिक क कर देना है ठीक है फ्रेंट्स अब यहां पर जो भी आप टाइप करेंगे बहुत ही अच्छी तरीके से होगी इस पेस दबाने पर वह गलट टाइप नहीं होगा जैसे कि मैं यहां पर राम टाइप कर लेता हूं देख सकते हैं इस पेस दबाने के बाद कुछ भी नहीं हुआ जो पहले घलत हो ता हूँ आप दाम टाइप कर ता हूँ और यहां पर दाम भी अच्छी तरीके से यहां पर टाइप हो जाता है स्पेस दबाने के बाद कुछ भी नहीं वह रहा ना ही इसमें किसी भी तरीके के अंड Ralph कर देखिए और मुझे मांट करा रहा है कि नहीं क्योंकि बहुत से लोग को यह परिशानी हो रही थी कि उनका जो ms word है उसमें बहुत जाए दिक्कत होती है auto correction वो automatically हो जाता है इसी तरीके से mobile में भी होता है कभी कभी हम कोई word type करते हैं तो उल्टा हो टाइप हो जाता है तो इसको problem को auto correction को off कर दीजिए आपको problem solve हो जाएगी